कल बीजेपी की कार्यकारिणी की बैठक थी जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय को लेकर के प्रधानमंत्री मोदी ने कई बातें कही। हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य मुख्तार अब्बास नकवी साहब हैं, सांसद भी रहे हैं, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री भी रहे हैं। सर, प्रधानमंत्री का कुछ बोलना अल्पसंख्यकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहता है, क्या कुछ बोला उन्होंने कल?
देखिए, मोदी जी ने कोई पहली बार कहा है क्या? मोदी जी का जो प्राथमिकता रही है वो हमेशा समावेशी विकास, सर्वस्पर्शी सशक्तिकरण रही है। और मोदी जी ने जो है वो सियासी वोटों की ठेकेदारी को परास्त करके समावेशी विकास की हिस्सेदारी को प्राथमिकता दी और उसका असर भी दिखाई पड़ा। आखिरी पायदान पे खड़े हुए व्यक्ति की आंखों में खुशी और जिंदगी में खुशहाली आए, इसके लिए वो शुरू से काम करते रहे। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, केवल नारा नहीं बल्कि नीति और नियत है।
सर, कुछ तमाम नेता हैं जो बीजेपी के हैं, कुछ मंत्री भी हैं, पूर्व मंत्री भी हैं, सांसद भी हैं, तमाम तरीके की टिप्पणियां करते रहते हैं जिसको लेकर के सोशल मीडिया, मीडिया में चर्चाएं होती हैं, कहीं ना कहीं वो सार्थक नहीं रहती, उसको भी लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ संकेत दिया।
देखिए, मोदी जी ने पहली बार नहीं, हमेशा ऐसे लोग जो लोग के समाज में बिखराव और टकराव वाली बात करते हैं उनको हमेशा टोका भी है और उनको ताकीद भी दी है। लेकिन एक चीज़ आपको समझना होगा, ये तो मोदी जी का बहुत बड़ा बड़कपन है कि वो हमेशा जो है वो पार्टी से जुड़े हुए लोग या अपने से जुड़े हुए लोगों को कभी भी इस तरह की कोई बात जो है वो स्वीकार नहीं करते। लेकिन जो है वो दूसरी तरफ भी देखिए आप ना, दूसरी तरफ जिस तरह की जहरीली बातें, सर तन से कलम और ये वो क्या क्या आती हैं बातें, ये जो सेकुलर सिंडिकेट है उस पर खामोश रहता है। कांग्रेस से कभी नहीं सुना हमने उनका विरोध, कभी ममता जी कभी विरोध करती नहीं दिखाई पड़ी, कभी अखिलेश जी विरोध करते नहीं दिखाई पड़े। ये तो मोदी जी हैं कि बा, बार बार उन लोगों को सचेत भी करते हैं, सावधान भी करते हैं और जो लोग इस तरह की हिमाकत करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी होती है। लेकिन ये दोनों तरफ होना चाहिए, दोनों तरफ से इस तरह की जहरीली बातों पर लगाम भी लगनी चाहिए, रोक भी होनी चाहिए।
नकवी साहब, अगर कल पूरे कार्यकारिणी की बैठक की बात करें तो क्या कुछ है जो प्रधानमंत्री मोदी ने माइनॉरिटीज को संदेश दिया है, जो सीधे उनके बीच संवाद भी करते रहते हैं, वो इंटेलेक्चुअल से मिलते भी रहते हैं?
कोई नहीं, कोई Minority मेजॉरिटी नहीं। हिंदुस्तानी, हर हिंदुस्तानी के विकास की बात होनी चाहिए, हर हिंदुस्तानी में विश्वास की बात होनी चाहिए। और मोदी जी का अगर शुरू से आप इन नौ सालों का ही अगर आप देख लें तो उन्होंने विकास के मामले में कोई भेदभाव नहीं किया, तो कोई भी समाज का तबका वेट वोट के मामले में भेदभाव क्यों करेगा?
सर, आखिरी सवाल आपसे, आगे आने वाले दिनों में 2024 में चुनाव है, आप लोगों की पार्टी का ही नारा था और आप भी उसके ध्वजवाहक ही कहेंगे कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, तो सबका विश्वास पैदा करने के लिए और क्या कुछ है जो कदम उठाए जा रहे हैं?
देखिए, एक चीज़ हमने कहा कि विकास के मामले में अगर हम लेखा जोखा लेकर जाएंगे तो हम साफ तौर से जानते हैं कि विकास के मामले में हमने कोई भेदभाव समाज के किसी वर्ग के साथ नहीं किया, उसमें अल्पसंख्यक भी शामिल हैं। तो जब विकास के मामले में कोई भेदभाव नहीं तो वोट के मामले में भेदभाव क्यों? और मैं मानता हूं कि आज समाज का सभी वर्ग, उसमें पसमांदा भी है, मुसलमान भी है, हिंदू भी है, सिख भी है, ईसाई भी है, इस बात को यकीन भी करता है, विश्वास भी करता है कि मोदी जी ने समावेशी विकास और सर्वस्पर्शी सशक्तिकरण का जो ध्वज उठा करके आगे बढ़े हैं वो, उसमें वो सफल रहे हैं और उनमें लोगों का विश्वास जीता है। इसलिए जो है वो हम दो कदम आगे उनके साथ जाएंगे, चार कदम लोग चलने को तैयार हैं और चल रहे हैं।
तो नकवी साहब हमारे साथ हैं। नकवी साहब ने बता दिया, प्रधानमंत्री मोदी ने संकेत दिया है और उम्मीद है कि प्रधानमंत्री मोदी के सख्त संदेश के बाद तमाम जो नेता बयानबाजी करते रहते हैं, चाहे पिक्चरों को लेकर हो, गाने को लेकर, रंग को लेकर के, वो बंद होगी। और जैसा कि नकवी साहब कह रहे थे, सबका साथ, सबका विकास और सबके विश्वास के साथ इस सरकार आगे बढ़ती रही। नई दिल्ली से सौरभ शुक्ला, NDTV India.